नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अंकित वाजपेयी एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel Our Green Planet पर स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसा कि आप ये वीडियो देखकर समझ ही गए होंगे, जी हां दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने घर में ग्रो कर सकते हैं नारियल के पौधे को। जी हां दोस्तों, इसके बारे में लोगों को अलग अलग गलतफहमियां हैं। कुछ लोग सोचते हैं कि ये पके हुए नारियल से ग्रो होता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये ग्रो होता है इस तरीके के कच्चे नारियल से और बेहद ही आसान तरीके से। बस एक बात याद रखिएगा कि जब भी आप इसको ग्रो करने के लिए ट्राई कर रहे हैं तो उस टाइम आपके एनवायरनमेंट का टेम्परेचर जो होता है वो पच्चीस से पैंतीस डिग्री के बीच में हो। उससे ज़्यादा अगर टेम्परेचर होता है तो इसके लगने के, या उससे कम टेम्परेचर होता है तो इसके ग्रो होने के चांस बहुत कम हो जाते हैं। और इसको मैं कहूंगा कि अगर आपको ट्राई करना है तो मानसून का सीजन बेस्ट होता है, क्योंकि इस टाइम पे हर जगह टेम्परेचर पच्चीस से पैंतीस डिग्री के बीच में वेरी करता है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जो होती है वो होती है ह्यूमिडिटी। उस टाइम पे हवा में ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा होती है, जो कि इसको करती है हेल्प ग्रो करने में। तो सबसे पहले आपको इस तरीके का एक कच्चा नारियल लेना है और इसके ये ऊपर के कवर को हटा देना है। सावधानी के साथ इसको हटाएं, जल्दबाजी में ना हटाएं, क्योंकि जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये ग्रो हो रहा है और इसको मैंने इसी तरीके से ग्रो किया है। तो इस तरीके से टॉप पर थोड़ा सा ये इसका छिलका लगा रहने दें, बाकी इसको पूरा साफ कर लें। सेम ये दूसरा नारियल है, अब हम इसको भी साफ कर लेंगे। तो दोस्तों अभी मैंने इसको भी साफ कर लिया है और ऊपर ये थोड़ा सा छिलका बनाकर इसलिए भी रखा रखा जाता है ताकि इसको बराबर नमी मिलती रहे। तो इस तरीके से दोस्तों अभी दो मेरे पास नारियल छिले हुए तैयार हो गए हैं। नीचे से मैंने इसको पूरा साफ कर लिया है और ये दोनों ही कच्चे नारियल हैं। तो इस तरीके से आपको एक बर्तन में लेना है थोड़ा सा पानी और इस पे ही हम इस नारियल को रख देंगे। लेकिन रखने से पहले आप इसको एटलीस्ट एक दिन तक चौबीस घंटे तक पानी में डाल कर रखें और जब ये पूरी तरीके से पानी में भीग जाएगा तो अच्छा खासा वाटर अब्जॉर्ब कर लेगा। तो ये कुछ इस तरीके का हो जाएगा वाटर अब्जॉर्ब करने के बाद। और उसके बाद इसको हम एक साफ कॉटन के कपड़े से रैप कर देंगे और इसको रैप करके हम इस पानी के लोटे के ऊपर इसको रख देंगे। आप चाहें तो इस कपड़े को बांध दें क्योंकि ये बार बार खुलेगा, और ये ऊपर से खुला रहने दीजिए और इसको हम इसी तरीके से लोटे के ऊपर रख देंगे। और छह से सात दिन में आप इसका वाटर बार बार चेंज करते रहिए। और इस चीज़ को हमेशा इंश्योर रखिए कि नीचे से जो आपके लोटे का पानी है वो इस नारियल को टच करते रहना चाहिए। अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो आप उसमें पानी बढ़ाते रहें। और उसके बाद इसको हम रख देंगे एक ऐसे प्लेस पर जहां पर डायरेक्ट सनलाइट ना आती हो, सनलाइट का रिफ्लेक्शन आता हो, आप इसको उस प्लेस पर रख सकते हैं। और इसका जो भी अपडेट होगा मैं आपको आगे शेयर करता हूँ।
तो दोस्तों ये है रिजल्ट पंद्रह दिन के बाद का, जैसा कि आप ये देख सकते हैं ये नारियल अंकुरित होना स्टार्ट हो गया है। तो ये देखिए दोस्तों, ये है इसका रिजल्ट। ये देखिए ये रूट, और ये देखिए अभी और इसमें सब डेवलप हो रही हैं। और अभी पंद्रह दिन हुए हैं दोस्तों, और अभी हम इसको पॉट में ट्रांसप्लांट नहीं करेंगे। एटलीस्ट अभी आठ से दस दिन हम इसको और इसी तरीके से रखेंगे। और आज इसके हो गए हैं तीस दिन पूरे। जी हाँ दोस्तों, एक अगस्त को मैंने इसको लगाया था और आज ये तीस दिन पूरे हो गए हैं। मैं इसको अब हटाता हूँ और इसको अब ट्रांसप्लांट करूँगा पॉट में। तो देखिए ये दोस्तों तीस दिन में ये देखिए कितने अच्छे से ढेर सारी रूट डेवलप हो रही है। और इसमें जो हम ये ऊपर ये थोड़े से नारियल के बाल छोड़ देते हैं, ये बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है इसको ग्रो होने में, क्योंकि इससे कंटिन्यू इसको नमी भी मिलती है और न्यूट्रिशन भी मिलता है। बहुत बढ़िया रिजल्ट। तो दोस्तों अब इसको हम लगाते हैं। आज है एक सितंबर दो हज़ार अठारह। तो दोस्तों ये लिया हुआ है मैंने एक खाली पॉट, और आप देख सकते हैं कि मिट्टी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा गीली है क्योंकि लगातार दो तीन दिनों से यहाँ पे पानी गिर रहा है। तो अभी इस सॉइल का हम कुछ कर नहीं सकते हैं। तो अभी हमको इसमें किसी भी तरीके की कोई भी फर्टिलाइजर इसमें यूज करने की जरूरत नहीं है। सिंपली अभी हम इसको इसमें लगा देंगे क्योंकि आपके खाली पॉट में इतना न्यूट्रिशन होगा कि ये इसको फर्दर आगे ग्रो करने के लिए हेल्प करेगा।
तो ये देखिए दोस्तों, ये नारियल का पौधा मैंने आज से तीस दिन पहले ट्रांसप्लांट किया था। तो अब मेरे पास दो प्लांट हो गए। एक ये मैंने जो पहले ट्रांसप्लांट किया था जिसकी कि आप ये ग्रोथ देख सकते हैं, और ये मेरा दूसरा जिसको कि मैंने अभी लगाया है। तो इस तरीके से मेरे दो नारियल के पौधे तैयार हो गए हैं। तो दोस्तों ये है रिजल्ट पचास दिन के बाद का। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मेरे ये दो नारियल के पौधे तैयार हो गए हैं और बहुत अच्छे से चल रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आप में से जो भी पहली बार मेरा ये चैनल देख रहा है तो प्लीज रेड कलर वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और मेरे वीडियोस को सबसे पहले अपडेट पाने के लिए बेल वाले बटन पर क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिए। तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो हमारा अपना चैनल Our Green Planet. फिर मिलूंगा आपको अगले नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।